Hello everyone, welcome to Kapoor Classes. मेरा नाम है कृतिका और जैसे कि हमने सीरीज़ स्टार्ट की है idioms and phrases की, अभी तक हम ए लेटर से स्टार्ट होने वाले काफ़ी सारे idioms पढ़ चुके हैं और अब हमने स्टार्ट किए हैं बी लेटर से स्टार्ट होने वाले idioms and phrases. तो idioms and phrases आपकी डे टू डे लाइफ में तो आपके बहुत काम आएंगे ही, लेकिन ये जो idioms and phrases हैं, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो जिसमें इंग्लिश आती है तो वहाँ भी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो और देखते हैं आज के हमारे idioms and phrases क्या हैं, उनके मीनिंग्स और उनसे क्या-क्या सेंटेंस बन सकते हैं। तो आज का पहला ईडियम है हमारे पास bug someone. अब अगर आप ये इमेज देखो तो कैसा लग रहा है कि एक जो है लड़का लड़की एक दूसरे से इरिटेटेड है ना, गुस्सा कर रही है लड़की लड़के पे, है ना। तो बग का मतलब होता है किसी को अनॉय करना, है ना। बग का मतलब क्या होता है? किसी को अनॉय करना, इरिटेट करना, किसी बात पे बॉदर करना, तो बग करना उसे हम कहते हैं, ठीक है। To bug someone means to irritate और बॉदर समवन। फॉर एग्जांपल जैसे आ, भाई बहन की अगर हम बात कर लें, एक जन कहता है कि मुझे टीवी पे कार्टून देखने हैं, दूसरा कहता है मुझे गाने सुनने हैं, तो वो फ़ोन खींचते हैं, एक दूसरे को इरिटेट करते हैं चैनल चेंज कर करके, तो उसे कहेंगे हम बग करना। So it is very common in between siblings to bug each other. तो भाई बहनों के बीच में ये बहुत ही कॉमन सी बात है कि वो एक दूसरे को बहुत ज़्यादा अनॉय करते हैं या इरिटेट करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट भी बग से रिलेटेड है, bug eyed. Bug eyed होता है हैविंग बल्जिंग आईज, मतलब ऐसा होता है ना, आप किसी को देखते हो तो आपकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं, आपको लगता है ओ वाओ, मतलब है ना, किसी चीज़ को, कभी किसी ड्रेस को देख के, किसी कार को देख के, मे बी किसी ज्वेलरी को देख के, कोई भी ऐसी बहुत अच्छी चीज़ जब हम देखते हैं हमारी आंखें फटी की फटी रह जाती है उसे देख के। और फॉर एग्जांपल अगर uh, कभी कोई ऐसा मान लो शादी में जब दूल्हा अपनी दुल्हन को देखता है तो उसकी आंखें खुली रह जाती हैं, तो उसको हम कहेंगे bug eyed, having bulging eyes. जैसे हमने यहाँ पे इमेज में भी दिखाया कि वो वाओ वाली फीलिंग, आंखें खुली रह जाना। सो, इसमें सेंटेंस मैंने यहाँ लिखा है, I was bug eyed looking at her wedding costume and jewellery, her parents have gone over and above to see her happy. Gone over and above मतलब अपनी हैसियत से ज़्यादा कुछ करना, ठीक है। तो जब मैंने उसकी शादी की कॉस्ट्यूम और ज्वेलरी देखी तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। उसके पेरेंट्स जो थे वो अपनी हैसियत से ज़्यादा गए उसको खुश करने के लिए, मतलब जितना उनकी कैपेबिलिटी में था उन्होंने उससे ज़्यादा ही किया उसके लिए। थर्ड है हमारे पास ब्लेजिंग रो। ब्लेजिंग रो का मतलब क्या होता है, एक बहुत ही आर्गूमेंट जब चलता है, दो लोग जब गुस्सा हो जाते हैं एक दूसरे से और आर्गूमेंट शुरू हो जाते हैं, तो उसे हम कहते हैं ब्लेजिंग रो।
जैसे क्या होता है हस्बैंड वाइफ के बीच में कोई एक टॉपिक के एक छोटी सी बात के पीछे उनकी लड़ाई हो जाती है, फिर क्या होता है वो टॉपिक्स जो है वो स्टार्ट कहीं और से होती है लड़ाई और वो पहुँच कहीं और ही जाती है, तो वो आर्गूमेंट बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है और उस आर्गूमेंट को जो गुस्से में जो आर्गूमेंट हो रहा है और जो बहुत लंबा आर्गूमेंट चल गया उसको हम कहेंगे blazing row. So the couple had a blazing row about the money spent on shopping in the middle of shopping mall. तो शॉपिंग मॉल के बीच में जो शॉपिंग उन्होंने की थी कि कितना खर्चा हुआ उसको लेके जो था कपल के बीच में क्या हो गया, आर्गूमेंट हो गया, बहुत ही फाइट हो गई या झगड़ा हो गया, है ना, तो उसे हम कहेंगे ब्लेजिंग रो। नेक्स्ट है break a leg. Break a leg का मतलब देखो अगर हम वैसे देखें तो लगता है किसी की टांग तोड़ने की बात कर रहे हैं ना, बट ब्रेक अ लेग जो है ये बहुत ही पॉजिटिव सेंस हमें देता है। ब्रेक अ लेग का मतलब होता है जब आपको किसी को गुड विशेस देनी होती है। For example go and break a leg, कि जाओ और अच्छा करके आना, good luck, best of luck. जहाँ भी आप किसी को बेस्ट विशेस देना चाहते हो वहाँ आप उसे कह देते हो ब्रेक अ लेग, ठीक है। क्योंकि पहले इसका ओरिजिन जो है देखो यहाँ लिखा भी है मैंने, थिएटर वर्ल्ड से हुआ है। वहाँ पे ही कहते थे कि अगर हम किसी को गुड लक कहते हैं ना तो ये अंधविश्वास था कि वो बैड लक लेके आता है, तो इसलिए उन्होंने कुछ उल्टा बोलना शुरू कर दिया, फिर ब्रेक अ लेग बोलना शुरू कर दिया और उसका मतलब यही था कि गुड लक, है ना, go and break a leg, जाओ और अच्छा करके आना, गुड लक, ऐसा वाला। नेक्स्ट है हमारे पास बेली अप। बेली अप, अब बेली अप का मतलब ये है कि जैसे अभी कोरोना वायरस के टाइम पे क्या हुआ है कि बहुत ज़्यादा मार्केट्स गिर गई ना। अगर हम बात करें कंपनीज़ की भी तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ पे इम्पैक्ट पड़ा है, बहुत सारी कंपनीज़ बंद हो गई हैं। तो बेली अप का मतलब होता है to fail, to shut down a business या फिर बैंकरप्ट हो जाना, है ना। अब कई ऐसे होता है कि कुछ एक एयरलाइंस थी, अभी जैसे ट्रैवल तो बिल्कुल ही बंद है, इंटरनेशनल ट्रैवल की अगर मैं बात करूँ तो कुछ एक एयरलाइंस ऐसे हैं जो बैंकरप्ट हो गई हैं। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है तो उसे हम कहते हैं belly up. So many companies went belly up during the great inflation. तो जब मार्केट बहुत सारी कंपनीज जो थी वो क्या हो गई, बंद हो गई, बैंकरप्ट हो गई इन्फ्लेशन की वजह से। आती है ना ऐसी सिचुएशन कि कंपनीज बैंकरप्ट हो जाती हैं, वो अपने एम्प्लॉयज़ को निकाल देते हैं, उनको सैलरीज भी नहीं देती है ना, या फिर कोई कंपनी बंद ही हो जाती है क्योंकि काम नहीं चल रहा होता और रीज़न हो सकता है मंदी हो गई है, है ना, रिसेशन की वजह से, मे बी कुछ भी हो सकता है, अलग-अलग रीजंस होते हैं। तो बेली अप का मतलब है शट डाउन या फिर बैंकरप्ट हो जाना। क्लियर? तो इसी के साथ हमारे आज के पाँच बी लेटर से स्टार्ट होने वाले idioms and phrases कंप्लीट हुए। अब हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में और वहाँ पे हम और idioms and phrases को डिस्कस करेंगे। तो thank you so much for your time and have a good day.